पानी में एक चमश नमक डाल कर उसमें डालेंगे मेथी के पत्ते और डाल अलग कर लेंगे मेथी की सबजी बहुत अच्छी लगती है लेकिन मौसम ना हो तो आप इस तरह से मेथी को सुखा कर भी इसकी सबजी तयार कर सकते हैं आलो के साथ तो फ्रेंट्स यहाँ पर मैंने सारी मेथी चाट ली है और नमक वाले पानी से धो कर हम इसे निकाल लेंगे नमक डालने से मेथी का जो हरा कलर है वो नहीं जाता है तो फ्रेंट्स यहाँ पर मैंने मेथी को जिक छन्नी में डाल दिया है और पानी निकल जाने पर हम इसे अधूरा रह जाता है तो इसे बनाकर ज़रूर ट्राई करें कसूरी मेथी को हमें घर के अंदर ही पंके के नीचे सुखाना है इसे धूप में भिलकुल भी नहीं सुखाना है नहीं तो ये खराब हुजाती है जानकारी अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें थैंक यू